अब तो आज मैं आप लुग तो आज में आप लिए अपली शेयर कने वाली हो जो है फिश फ्राइब और प्राउनस फ्राइए अध्याया और पॉस्पोर्ण से लीए से वाश्री अधर प्रा द्स बाप अधर लिए सब्सक्राइब करेंगे शाड़ नमक लाल मिच का पॉडर आस पर टेस्ट, मैंने यहाँ पर 1-1 टेबल स्पून ऑफ नमक और लाल मिच का पॉडर लिया है, आप लोग आस पर टेस्ट यूज कर सकते हैं, कम ज्यादा, और हल्दी का पॉडर एड़ करेंगे, बेस सन एड़ करेंगे, एक टेबल स्पून के खरीब, और कॉंड फ्लॉर क यह तुरह साब करेंगे, अच्छ पै करेंगे, आचरी मिक्स कर लेने के बाद, हम इसमें आइप करेंगे, और कुछ नहीं अच्छ नहीं, दिखने में अच्छ है, यह उप्शनली मिच चाहें, यह तो ऐसे भीका, यह से अच्छ नहीं हो रहा था, तो यहाँ पर हाथ भौर से हलकी हाथ से इसे मिक्स करेंगे रेट फूट कर लेने के बाद यह कुछ इस तरह दिखेंगा इसमें हमाइट करेंगे एक निम्बू कर रस इसे फलेवर बहुत अच्छा आता है कि इसका लास्ट टेप है हमें इसमें आट करना है लैसन कुटा हुआ लैसन आट करके इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे लैसन से इसमें और ज्यादा फ्लेवर आएगा और 10-15 मिट रखकर इसे हम टीप फ्राइ कर लेंगे यूँ से एक-एक करके इस तरह से हम डालेंगे मेक शिर के तूटे ना क्योंकि यह बहुत ही नरब मुल्मले रहते हैं इस तरह से इसे डीप फ्राइ करेंगे हैं हमारे प्राउंस फ्राइड रेडी है आप लोग देख सकते हैं वीडियो में दूसरी तरफ हम यहाँ पर फिश कि इस तरह से हमें यहां पर डीप फ्राइ करना है वन बाई वन तो जैसे कि हमारे यहां पर सर्दियों का मौसम चल रहा है तो फिश फ्राइ और प्रांज फ्राइश सर्दियों में अच्छे लगते हैं इस तरह से हम फिश को डीप फ्राइ कर लेंगे और इसे अलग से कंटेनर में या तो सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और इसमें हम एड करेंगे कटी ही प्यास तला हुआ करिया पक और हर इमिर्च यह उप्शनल है अगर लोग चाहे तो एड कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा निम्भू भी कट करके रखेंगे अज यह आज की रेसिपी फिश फ्राइ और प्रांस फ्राइ की अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसन आई है तो लाक शेल सब्सक्राब जरूर कीजिएगा थैंक यह सो मच फॉचिग मैं वीडियो आला हाफिसान बाबाब आ व्रीवान झाला होगाँगा झाला है झाला है